Hey everyone, welcome to my tastetown. आज हम बनाएंगे घर पर बनने वाली पुदीना धनिया की चटनी, जिसे हम hari chutney भी बोलते हैं। चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए पुदीना। मैंने पुदीना घर में ही एक पोट में लगाया है, तो बस वहीं से ले रही हूँ। आप भी इसे बड़ी आसानी से अपने घर में उगा सकते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग जार। मिक्सिंग जार में मैं डाल रही हूँ धनिया, पुदीना। पुदीना धनिया की क्वांटिटी का 20% लेना है। 2 से 3 हरी मिर्च जिसे मैंने रफली चॉप किया है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, 3 से 4 लहसुन की कलियाँ, Roasted Chana Dal, 1 चम्मच नींबू का रस, एक आइस क्यूब। आइस क्यूब मैंने इसलिए डाला है ताकि ये ब्लेंडर के ब्लेड्स को गर्म होने से बचाए और आपकी चटनी का कलर को मेंटेन करे। आधा चम्मच चीनी, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच रॉक Salt यानी काला नमक। नमक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहें तो पानी अभी डाल सकते हैं, पर मैं बाद में डालूंगी। और अब इस मिक्सचर को मिक्सी में 30 सेकंड के लिए चला लेंगे। अब मैंने इसमें 3 से 4 टेबलस्पून पानी मिलाया है और अब मैं इसे फिर से चलाऊंगी 30 से 40 सेकंड के लिए to make a thick paste. हमारी Dhaniya Pudina की चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। Just look at the colour of this chutney and look at the texture. अब मैं इसे गार्निश करूँगी कुछ पुदीना के पत्तों के साथ to make it more beautiful. अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like this video and do subscribe my channel for more new recipes. Thank you so much for watching this video.